हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, एक प्रोविजनल मेरिट लिस्ट रिलीज़ किया गया है छात्रों के लिए। छात्रों के लिए अच्छी खुशखबरी है, लो मार्क्स पर भी छात्रों को कॉलेज अलॉट किए गए हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर जैसा कि आप सभी को पता है कि पंजाब स्टेट में मोपअप राउंड प्रेजेंट टाइम में चल रहा है। इसी के साथ फ्रेंड्स, यहाँ पर स्ट्रे वैकेंसी राउंड का ऑफिशियल शेड्यूल भी रिलीज़ कर दिया गया है और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे वो इस वीडियो में बताने वाला हूँ, क्योंकि Official notice जो रिलीज़ किया गया है शेड्यूल का, उसमें ये बता दिया गया है कि कौन कौन कैंडिडेट स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए पंजाब स्टेट में एलिजिबल रहने वाले हैं। ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, क्या फीस होगी, वो सभी कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि आपको Technical Hindi Guruji चैनल पर NEET की प्रत्येक अपडेट, जितनी भी सभी स्टेट की जितनी भी NEET के अपडेट्स रहते हैं, सभी वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताता रहता हूँ। वीडियो को लाइक करने के बाद इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दें, जिससे सभी छात्रों को इस ऑफिशियल अपडेट्स की इन्फॉर्मेशन मिल सके। पहले फ्रेंड्स, आप यहाँ पर जो है पंजाब स्टेट का शेड्यूल देख लीजिएगा, उसके बाद हम मेरिट लिस्ट को देखेंगे। तो देख सकते हैं Baba Farid university of medical science फरी Faridkot approval to publish admission notice under NEET UG 2020 on university website. यहाँ से देखिएगा admission notice for vacant seat of MBBS BDS course under NEET UG 2020 mop up round. उसके बाद देखिएगा यहाँ पर बोला गया है, जैसा कि मोपअप राउंड चल रहा था और मोपअप राउंड का जो रजिस्ट्रेशन डेट था, फॉर्म सबमिशन का डेट था, ठीक है, वो 22 से 23 दिसंबर था। और इसका जो छात्रों को इसके साथ आपको पाँच हज़ार रुपये फीस था और एससी कैंडिडेट को पच्चीस सौ रुपये था, प्लस एटीन परसेंट इसका जीएसटी चार्ज भी लगाना था, ठीक है, यानी पाँच हज़ार रुपये अलग और पाँच हज़ार का एटीन परसेंट जी एस टी था। उसके बाद इसकी डेट जो है निकल चुकी है, छात्रों को मैं पहले भी इन्फॉर्म कर चुका था। उसके बाद यहाँ पर सबमिशन जो बिलिंगनेस होता है वो सबमिशन सिक्योरिटी डिपॉजिट की वो लास्ट डेट थी वो निकल चुकी है। और इसका जो है छात्रों को अब यहाँ पर बात आती है कि इसकी मेरिट लिस्ट, ठीक है, तो मेरिट लिस्ट भी इसकी रिलीज हो चुकी है। और आगे देखिएगा इसका जो filling of choice preference of college and course by eligible candidates including NRI, वो 25 से 26 दिसंबर रहेगी जो चॉइस फिलिंग के लिए, ठीक है। इसका रिजल्ट जो है वो 28 दिसंबर को रिलीज़ किया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से देखिएगा date of joining the allotted college course the deposition of the through online payment, जो आपको फीस सबमिट करनी होगी वो 30 दिसंबर तक करनी होगी। उसके बाद बात आती है फ्रेंड स्ट्रे वैकेंसी राउंड का, तो यहाँ से देख सकते हैं वॉक इन काउंसलिंग फिजिकली, तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड आपका ऑफलाइन होने वाला है, आपको जो है फिजिकली प्रेजेंट होना है और ये जो है इकतीस दिसंबर को किया जाएगा। आप जाएंगे, जाने के बाद सभी पंजाब के स्टेट के जितने भी कैंडिडेट हैं वो वहाँ जाइएगा। कहाँ जाना है आपको, जाना है physical council physical counselling for vacant seat of MBBS course under NEET UG 2020 senate hall B F U H S Faridkot, यानी कि आपको जो कॉलेज है आपका ये वाला बाबा फरीदकोट, यहाँ पर आपको पहुँचना है कॉलेज में। वहाँ पर आपको एक सेनेट हॉल होगा कॉलेज में, वहाँ पर आपको पहुँचना है इकतीस दिसंबर को। ध्यान रहे आपको फिजिकली पहुँचना है। जो भी वैकेंट सीट रहेंगी वहाँ पर आपको बताई जाएंगी कि इस कॉलेज में इतनी सीट वैकेंट है, आप किस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं वो आपको वहाँ पर सिलेक्ट करना होगा। अब देखिएगा फ्रेंड्स, एलिजिबल कैंडिडेट की तो यहाँ पर बात हो चुकी है क्योंकि मोप अप राउंड स्टार्ट हो चुका है तो सभी कैंडिडेटों को इसके बारे में पता होगा। बात आती है कि STRAY VACANCY ROUND का, ठीक है, फीस वगैरह भी छात्रों को पता चल चुका होगा कि जो गवर्नमेंट कॉलेज के लिए दस हज़ार रुपये है और गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज के लिए एक लाख रुपये है, ठीक है, तो ये सभी कंफर्म हो चुका होगा। लेकिन हम बात करते हैं STRAY VACANCY ROUND की, तो eligibility for stray vacancy round counselling, देखिए यहाँ बोला गया है कि the candidates who are eligible for stray vacancy round counselling, यहाँ बोला गया है कि all registered candidates except the candidates who are holding joining the allotted seat of round one and round two and allotted a seat in mop up round. ऐसे सभी कैंडिडेट जो एलिजिबल रहेंगे जो रजिस्टर्ड हैं पहले से ही फर्स्ट और सेकंड राउंड में, ठीक है, लेकिन ध्यान रखें कि अगर आपने एडमिशन कहीं ले लिया है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। अब नॉट एलिजिबल कैंडिडेट कौन कौन से, the candidates who are not eligible for stray vacancy round counselling, the candidates who have been allotted in a seat mop up round. अगर आपको मोप अप राउंड में सीट अलॉट हो चुकी है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है क्योंकि यहाँ साफ बोला गया नॉट एलिजिबल। उसके बाद the candidates who are hold joining allotted seat round one round two mop up round, पर आपको मोप अप राउंड वन टू में सीट अलॉट हो चुकी है और आपने ज्वाइन कर रखी है तो आप जो है इसके लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, ध्यान रखें। तो ये कुछ क्राइटेरिया हैं जो कि आप देख सकते हैं। नोट में यहाँ बोला गया है कि tuition fee during stray vacancy round be collected in shape of deemed draft favour registrar B F U H S Faridkot payable at Faridkot on spot. आपको जो ट्यूशन फीस सबमिट करनी पड़ेगी STRAY VACANCY ROUND में, और वो आपको डीडी के थ्रू जो है सबमिट करनी पड़ेगी, यानी डिमांड ड्राफ्ट के ही थ्रू सबमिट करनी पड़ेगी, जो कि आपको registrar B F U H S Faridkot के पेबल में आपको ये फीस सबमिट करनी पड़ेगी। तो ये है फ्रेंड्स कुछ इसकी क्राइटेरिया जो कि यहाँ पर मैंने आपको बताया। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आगे देखिएगा कि अब जो लिस्ट रिलीज की गई है वो लिस्ट भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने मेरिट लिस्ट ओपन कर लिया है। Provisional merit list as per NEET marks of candidates who have submitted willingness to participate in mop up round of online counselling for admission to MBBS BDS course under UG NEET UG 2020। छात्रों के number, serial number, registration number, name, father's name, NEET पर रोल नंबर क्या है, मार्क्स क्या है, NEET का ऑल इंडिया रैंक क्या है, कैटेगरी अप्लाइड यहाँ पर दिया गया है। तो सबसे लास्ट में हम देखें तो कितने कैंडिडेट है इसमें, इसमें टोटल नौ सौ सड़सठ कैंडिडेट हैं और एक सौ तेरह मार्क्स तक के कैंडिडेटों को यहाँ पर अलॉटमेंट दिया गया है। ये राजस्थान सॉरी पंजाब स्टेट का ही है मोप अप राउंड का, कि Rajasthan state sorry Punjab state में मोप अप राउंड में कौन कौन कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं, ये सभी कैंडिडेट हैं।
ठीक है, अपने टाइम को देखते हुए, डेट को देखते हुए आप अपना एडमिशन कंप्लीट कराइएगा बाबा फरीद कॉलेज में जाकर के। तो ये इन्फॉर्मेशन देनी थी और इसके अलावा कोई भी दिक्कत परेशानी आपको हो तो मुझसे कमेंट में पूछ लें।